नमस्कार दोस्तों कोरोना वाइरस बहुत ही भयंकर रूप से फैल चुका है संपुर्ण भारत में और भी ज्यादा केशिज आ रहे हैं कोरोना वाइरस को लेकर कोरोना वाइरस बहुत ही भीष्ण रूप पकड़ चुका है और सभी लोग इसे परेशान हो चुके हैं दोस्तो इस वाइरस का संकर्मन थोड़ा बहुत रुक तो जरूर गया है लेकिन ये आगे नहीं बढ़ रहा है क्योंकि पूरे भारत में लोकडाउन कर दिया गया है संपूर्ण बात में लोकडाउन करने का यही सबसे बड़ा फाइदा है कि यह संकर्मन आगे नहीं बढ़ सकता है लोग अगर अपने से दूसरे के साथ संपर्क में नहीं आएंगे तो यह वाइरस बहुत ही कम हो जाएगा और आगे फैलेगा भी नहीं और दोस्तों इसके कारण बहुत ही बड़ी बड़ी समश्याएं पैदा हो चुकी हैं संपूर्ण विशव में दोस्तों सबसे बड़े खेल ओलंपिक के खेल होने वाले थे जो 2020 के साल में ही होने वाले थे 2020 के वरस में ओलंपिक टोक्यो में होने वाले थे है और उलम्पिक के खेल अभी अगले वरस ही टोक्यो में खेले जाएंगे इसके साथ साथ IPL के खेलों को भी रद कर दिया गया है करोना वाइरस के कारण IPL के खेल 2020 में होने वाले थे और यह IPL के खेल अब नहीं हो दिये गए हैं और इसे लोग परिशान भी हैं दोस्तों लोगों के लिए 14 अप्रैल 2020 तक कर्फ्यू लगा दिया गया है उनको अपना खाने पीने का समान भी मिल चुका है और सरकार उनको उचित मदद भी दे रही है दोस्तों कोरोना वाइरस पर डॉक्टर भी हार मान चुके हैं वो भी अगर जितना पोसिबल हो सके उतने ही मरीजों को ठीक कर पा रहे हैं दोस्तों कोरोना वाइरस का सबसे बयंकर परिणाम इटली स्पेन और अमेरिका उसके साथ साथ चाइना ने भी सबसे ज़्यादा नुक्षान भुगता है दोस्तों भारत इस लिस्ट में बिल अखिरी तक जरूर देखिएगा और दोस्तों कोरोना वाइरस और अन्या परकार की न्यूस जानने के लिए सबसे पहले प्लीज आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरू कर लें और नोटिविकेशन बैल को चालू कर लें ताकि जब भी नई और लेटेस्ट वीडियो आए तो उसकी संपूलन जानकारी सबसे पहले आप ही को मिले दोस्तों इसमें कोई दोराय नहीं है कि ये वाइरस जो करोना वाइरस है संपूलन विशो में चाइना से ही सुरू हुआ है और दोस्तों चाइना इस वाइरस के लिए इतनी माधा-पच्चिक कर रहा था कि कोई भी नहीं सोच सकता दोस्तों चाइना के संपूर्ण रिशर्च सेंटर और संपूर्ण मेडिकल होल्स इस कारिये में तीन रात लगे हुए थे तीन महीनों तक और दोस्तों जहां से करोना वायरस शुरू हुआ था उस सहर में दो महीनों तक लोकडाउन चला था और इसी कारण से भारत में ऐसी परिश्थिती नए आए तो प्लीज आप अपने घर पर ही रहें यही सभी के लिए सुरक्षित है दो महीनों के पस चाइना अपने संपूर्ण काम में लग चुका है वहाँ पर आम जिन्दिगी चल चुकी है सभी परकार के कारिये होने लगे हैं सभी परकार नहीं है कि चाइना को कोरोना वाइरस का इलाज मिल चुका है इसी कारण से चाइना ने लोगडाउन को खोला है और सभी को कोरोना के लिए बता भी दिया है और दोस्तों इसमें चाइना का स्वार्थ हो सकता है और वह है दूसरों को इलाज नहीं बता रहा है कोरोना वाइर कर रहे हैं और कोरोना वाइरस की दवाई के लिए बहुत ही ज़्यादा दिन रात एक कर रहे हैं दोस्तों चाइना से एक और वाइरस पनप रहा है जिसका नाम हंता वाइरस है दोस्तों हंता वाइरस भी चुहों से पैदा होता है जिस परकार कोरोना वाइरस चाइना से हुआ है तो दोस्तों आप इन दोनों परकार के वाइरस से सावधान रहें यह भी वाइरस बहुत ही खतरनाक है कोरोना वाइरस संपुर्ण विशव में अपनी जड़े जमा चुका है और इस वाइरस के करण बहुत ही ज्यादा मातरा में भयंकर मोते भी हो रही हैं इन मोतों क पजिमेदार केवल और केवल कोरोना वाइरस है और अब चाइना से एक और भयंकर अपडेट्स आ रहा है जो की है हंता वाइरस का हंता वाइरस चाइना से ही उत्तपन हुआ है और इस हंता वाइरस के करण भी बहुत सारी जाने जा चुकी हैं चाइना में कोरोना वाइरस औ और हंता वाइरस दोनों ही चाइना की उपज हैं और इसके कारण ही संपुर्ण विशव को चाइना ने धक्का मार कर एक बयंकर खाई में धकेल दिया है चाइना की उपज हैं हंता वाइरस और कोरोना वाइरस दोस्तों कोरोना वाइरस के 600 से ज्यादा मामले भारत में आ चुक के करण और दोस्तों बात करें हंता वाइरस की तो हंता वाइरस भी इससे भी भयांकर बता जा रहा है कोरोना वाइरस से भी भयांकर हंता वाइरस से जो गर्शित हो जाता है उसका भी कोई भी इलाज नहीं है कोरोना वाइरस की तरह है कोरोना वाइरस से एक भयांकर मामारी ल जनता है हन्ता वाइरस के काड़ भी चाइना में मोटों काकड़ा बढ़ रहा है चाइना में लगातार दिन पर ती दिन हन्ता वाइरस करोना वायरस के साथ-साथ अपनी जड़े जमा रहा है चा chapters भी करोना वायर और हंता वायरस को लेकर बहुत ही परेशान है उनको किसी भी परकार का कोई भी तरीका नहीं सुलज रहा है कि इन दोनों वायरस का क्या किया जाए संपूर्ण विशव इससे विचलित है और वर्ल्ड हैल्थ और्गिनाइजेशन ने भी ये फैसला किया है कि इस वायरस को रोकने के लिए केवल और केवल ब्रेकडाउन ही अभी बचा है तो आप सभी भी अपने घरों में रहिए इससे ही कोरोना और हंता वायरस से बचा जा स लगता है कोरोना और हंता वायरस दोनों ही अगर सरीर में प्रेवेश कर जाएं तो ये जानलेवा तो होते ही हैं और इनसे संकरमन बहुत ही ज़्यादा जल्दी होता है और बिमारियां आपके सरीर में अपनी जड़ें जमा लेती हैं तो आपको भी कोई भी रोग इतियाद की संबावना हो तो तुरंत डॉक्टर से चेक अप कराएं ये कोरोना और हंता वायरस के लक्षण हो सकते हैं दोस्तों हंता वायरस अभी तक भारत में नहीं आया है भारत में किसी भी परकार का भी हंता वायरस का केस नहीं आया है हंता वायरस आते ही उसकी खबर भी हम आप को तुरंत ही दे देंगे दोस्तों आप से कोरोना और हंता वायरस की नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तो इस वीडियो पर आने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद और अपने हाथों को बार बार साफ की जिएगा कोरोना वायरस और हंता वायरस से बचे रहिए ये आपकी श कोरोना वायरस का एक और सबसे बड़ा लेटेस्ट अपडेट हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं तो दोस्तों आप प्लीज हमारे साथ जरूर जुड़े रहें हमारे चैनल को सब्सक्राइब रखें और नोटिविकेशन बैल को आवश्य ही चालू रखें ता